Hello students, welcome at the Excellence Classes. Excellence Classes में आपका स्वागत है और आइए सभी फटाफट से जुड़ जाइए और क्लास को शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। और आज हमारी हिस्ट्री की कौन सी क्लास है ये? हिस्ट्री की तीसरी क्लास है ये, थर्ड नंबर की क्लास है। इससे पहले हमने दो क्लास की हैं और टॉपिक चल रहा है भारत में यूरोपियों का आगमन। यूरोपीय कंपनी जो आई जिसमें से आपके पुर्तगालीज आए और जो है डच आए, अंग्रेज आए, उनके बाद फ्रांस आए, उनसे पहले इसी के बीच में डेनिश, डेनमार्क के लोग आए, ये सब मीन्स कई सारे जो लोग आए उनको लेकर के आज हमारा डिस्कशन चल रहा है। और आज के क्रम में हम बात करेंगे किनकी, अंग्रेज़ों के आगमन की। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले एक बार क्लास को फटाफट शेयर कर दें और लाइक कर दें, लाइक करने में संकोच ना करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले एक बार क्या करते हैं, हिस्ट्री की क्लास स्टार्ट करने से पहले एक बार इंडिया का पॉलिटिकल मैप देख लेते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें कई बार हमसे बात होगी, कभी गुजरात की बात होगी तो कभी मद्रास की बात होगी तो कभी बंगाल की। तो एक बार इंडिया का मैप हम देख लेते हैं। ये देख लीजिए आप यहाँ से, ये आपका गुजरात रहा, इधर भी बात होगी, कभी सूरत की बात होगी यहाँ पे, तो महाराष्ट्र की भी बात होगी, तो कभी कर्नाटक की भी बात होगी आगे आने वाले मीन्स लेक्चर्स में, और तो कभी इधर बंगाल की बात होगी। आज जो बांग्लादेश है उस समय पर ये भी बंगाल का ही हिस्सा था। ये, ये जो आपका बिहार दिख रहा है आपको, ठीक है, झारखंड और आपका कुछ हिस्सा छत्तीसगढ़ का और पूरा उड़ीसा, ठीक है, ये सारा का सारा एरिया, एरिया और उसमें भी ये सारे कई सारे एरिया, नहीं असम वगैरह, ये सब, ये सब किसके हिस्सा थे पहले? ये पूरा का पूरा क्या था उस समय, बंगाल था, ठीक है। तो जब बंगाल की बात होगी तो उस समय के सारे रीजन की बात होगी। ओके, ये, ये एक बार आपको फिर से दिखा देता हूँ। ये उस समय पूरा क्या हुआ करता था, ये पूरा बंगाल हुआ करता था इतना सारा, जिसमें से हर देश प्रदेश कितने सारे बन गए, ठीक है। <clears throat> तो इस पर हम देख लेते हैं एक बार। ये आपका लद्दाख, लेह लद्दाख रहा, इसकी कैपिटल लेह हो गई है। ये आपका श्रीनगर, जम्मू कश्मीर वाला, इसकी कैपिटल श्रीनगर, और गर्मियों में कैपिटल इसकी श्रीनगर होती है और सर्दियों में हो जाती है जम्मू। इधर आपका हिमाचल प्रदेश हो गया, कैपिटल शिमला, फटाफट से देख लीजिए। देहरादून किसकी, उत्तराखंड का हो गया। इधर आपका नेपाल हो गया। ये आपकी सिक्किम हो गई जिसकी कैपिटल गैंगटॉक। भूटान, भूटान की कैपिटल आप लिखिए कमेंट्स में। अरुणाचल प्रदेश की लिखिए आप, ये रही, कमेंट में लिखिए। ईटानगर, असम, असम का यहाँ पर हो गया दिसपुर। नागालैंड, कोहिमा इसकी कैपिटल। मणिपुर की इम्फाल, और ये मिजोरम का हो गया आइजोल, ठीक है, एजोल जिसको कुछ कुछ लोग बोल देते हैं। और असम की क्या हो गई, दिसपुर, ठीक है। एक बार इसको इरेज कर देता हूँ मैं, जिससे कि आपको क्लियर दिखे। ये रहा आपका। और फिर इधर आपका बांग्लादेश, इसकी कैपिटल क्या हो गई आप बताइए, चलो मैं नहीं बता रहा हूँ, बहुत ईजी है, ठीक है।
और त्रिपुरा, त्रिपुरा की हो गई यहाँ पर अगरतला, यहाँ पे है ये, ये अगरतला। और वेस्ट बंगाल की आप जानते हैं कोलकाता, झारखंड की रांची हो गई, इधर उड़ीसा की भुवनेश्वर। ये तो आपको कम से कम उंगलियों पर रटे होने चाहिए, ठीक है। छत्तीसगढ़ का रायपुर हो गया इधर, और ये आपकी अमरावती हो गई किसकी, आंध्र प्रदेश की। पहले अमरा, ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना एक हुआ करते थे, ठीक है। और तेलंगाना हो गई किसकी, आंध्र मीन्स है तेलंगाना की कैपिटल हो गई हैदराबाद। ये आपका चेन्नई हो गई इधर की तरफ में, और ये आपका कर्नाटक बेंगलुरु हो गई, ठीक है। गोवा हो गया पणजी, महाराष्ट्र की मुंबई, दमन और दीव, दादरा एंड नगर हवेली सबको मिला के एक बना दिया। गुजरात गांधीनगर, राजस्थान की जयपुर, इधर मध्य प्रदेश भोपाल हो गया, उत्तर प्रदेश की आपकी लखनऊ नवाबों का शहर, यहीं पर है बड़ा इमामबाड़ा। हरियाणा, हरियाणा की कैपिटल चंडीगढ़ है, पंजाब की भी चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ यूटी है, एक केंद्र शासित प्रदेश। यह हो गया, हो गया आपका पाकिस्तान, ठीक है। और इधर आपका ये हिमाचल प्रदेश की यहाँ पे शिमला हो गई, वापस से हम उधर ही पहुँच गए। चलिए तो आज की हिस्ट्री की क्लास स्टार्ट करते हैं। <clears throat> तो ये आप देखते हैं हम सबसे पहले कि सोलहवीं शताब्दी की जब हम बात कर रहे हैं तो इसमें हम इससे पहले पुर्तगाली आ चुके थे, डच वगैरह ये सब आ चुके थे। तो इनमें जो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अगर रही यूरोपीय वालों की तो किन की रही, अंग्रेजों की। इन्होंने सबसे ज़्यादा पावर अपनी जो है शो की और अपने आप को यहाँ पर इंडिया में स्टेब्लिश कर पाए, अपने आप का अपना प्रभाव जो है ये यहाँ पर जमा पाए। और ये आए थे किसके लिए, कहा जाता है कि भाई व्यापारिक उद्देश्यों के लिए आए और बाद में फिर उन्होंने भारत को क्या बना लिया, अपना उपनिवेश अर्थात कॉलोनी बना लिया, ठीक है। और दीर्घकाल तक ये यहाँ पर रहे, बाकी तो सब धीरे धीरे करके उन वो सब डिसअपियर हो गए, गायब हो गए, लेकिन ये एंड तक रहे। और धीरे धीरे उन्होंने व्यापार से कहाँ पहुँच गए, राजनीतिक सत्ता पर। क्यों? क्योंकि धीरे धीरे उस समय पर क्या मैटर था कि जो हमारा इंडिया है, अभी जो हमने मैप देखा, ठीक है, उस समय ये पूरा भारत एक किसी एक गवर्नमेंट के अंदर में नहीं था। मीन्स था क्या उस समय, क्या स्थिति थी उस समय की स्थिति थी कि जो आज हमको प्रदेश वगैरह ऐसा दिख रहे हैं, एक एक प्रदेश में उस समय जो राजा वगैरह जो थे, ठीक है, अपने आप को छोटे छोटे क्षेत्र में ही अपने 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 सबको देश मान रहे थे वो, और एक दूसरे राजा से इनके सब संबंध अच्छे नहीं थे और कोई केंद्रीय सत्ता मजबूत नहीं थी, ठीक है। मीन्स भारत में केंद्रीय सत्ता कमजोर थी, मुगलों का शासन जो है डिक्लाइन कर रहा था, तो इनको रोकने वाला कोई नहीं था, ठीक है। और जब जब केंद्र की सत्ता कमजोर होती है तो देश की जो मीन्स सीमाएँ हैं, जो बॉर्डर्स हैं, वो हमेशा क्या हो जाते हैं, वो असुरक्षित हो जाते हैं। और वही यहाँ पर भी हुआ। अगर हम उस समय की कंडीशन की बात करें तो ऐसे समझ लीजिए जैसे भरतपुर हो गया, मथुरा हो गया, आपका ये आपकी पटना हो गई बिहार में, ये सब क्या थे उस समय के हिसाब से देश थे। ये तो भला करो किसका, सरदार वल्लभ भाई पटेल का, भारत की जिन्होंने एक एक कर दिया। वरना यहाँ से क्या हुआ करता कि लोग भरतपुर से मथुरा आते, मथुरा से आगरा जाते और बोलते कि मैं तीन तीन देशों की जो है क्या करके आया हूँ, यात्रा करके आया हूँ, जैसे यूरोप में होता है, ठीक है। तो ये सब स्थिति उस समय पर थी। इस वजह से क्या हुआ कि दूसरे देश के लोग यहाँ आकर के अपना इंटरफेयर कर पाए, ठीक है। अब हुआ क्या, व्यापार की आड़ में इन्होंने राजनीतिक सत्ता भी हासिल कर ली, ठीक है। और इससे पहले जो पुर्तगाली थे, ठीक है, उन्होंने भी क्या कर दिया, पहले स्टार्टिंग में खूब अपनी ताकत दिखाई, लेकिन अंग्रेजों ने क्या किया कि उनकी ज, उनकी जो नीति थी पहले कि भाई ठीक है अपना व्यापार वगैरह करो और काम चलाओ, मीन्स किस किन की, पुर्तगाली वगैरह जो थे। लेकिन अंग्रेजों ने क्या किया, हड़प लेने की नीति स्टार्ट कर दी उन्होंने, नहीं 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 हमें तो यहाँ से व्यापार नहीं भाई, इस एरिया को हड़पना है, क्योंकि उनको कंडीशंस भी यहाँ पर ऐसी दिखी। और इनकी सफलता का क्या कारण, कारण क्या रहा कि एक तो इनकी सैनिक शक्ति थी वो बहुत मजबूत थी, इनकी जो नेवी थी वो भी काफ़ी काफ़ी पावरफुल थी, प्लस जो ब्रिटेन में उस समय गवर्नमेंट थी उनका भी इनको क्या मिलता था, सपोर्ट मिलता था अच्छा खासा। और ये बिल्कुल छुट्टे छोड़ रखे थे अंग्रेज, अंग्रेजों की जो कंपनी थी। जबकि जो अदर दूसरे जो दूसरे थे, चाहे वो आपके फ्रांस वगैरह के हुए, डेनमार्क के हुए, वो उतने छुट्टे नहीं थे। सरकारें वहाँ के जो राजा वगैरह हुआ करते थे उस समय वो उसमें इंटरफेयर करते थे, उनको छुट्टे से काम नहीं करने देते थे। लेकिन अंग्रेज क्या थे, बिल्कुल पूरी तरह से फ्री थे, ये यहाँ पर कुछ भी कर सकते थे, बल्कि वहाँ के व्यापारी इनको समर्थन देते थे। वहाँ के राजा वगैरह जो थे, वहाँ का उसी समय की गवर्नमेंट थी, वो इनको सैन्य समर्थन, सैनिक सहायता वगैरह सब प्रोवाइड कराती थी, ज़रूरत पड़ने पर पैसा भी उपलब्ध कराती थी कि जाओ भाई आप क्षेत्रों को जीतो वहाँ जा करके। ठीक है, अब बार बार इस एरिया में कई सारी ऐसी बात होंगी अभी, तो एक बार हम ये देख लेते हैं क्यों, क्योंकि उस समय जो काम स्टार्ट हुआ था वो किससे स्टार्ट हुआ था, जो इंडिया के पोर्ट हुआ करते थे, जिसको हम बंदरगाह बोलते हैं। तो एक बार हम देख लेते हैं, इस समय यहाँ से कई बार क्वेश्चन आता है कि ये कहाँ कहाँ पर इंडिया के बंदरगाह हैं, और इन्हीं की वजह से क्या हुआ, इंडिया जो है गुलाम हुआ अंग्रेजों का। ये देखो कांडला पोर्ट है, कई बार आया है क्वेश्चन में, गुजरात में है। मुंबई पोर्ट आप जानते ही हैं, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट ये आपका मुंबई में है। मार्मागांव पोर्ट कहाँ है, ये आपका गोवा में है। इधर न्यू मैंगलोर देख लीजिए आप, मैंगलोर में है। कोची है आपका केरला में। तूतीकोरिन कहाँ पर हो गया, तमिलनाडु में। चेन्नई पोर्ट तमिलनाडु, एन्नौर पोर्ट भी तमिलनाडु, चेन्नई, ठीक है। विशाखापट्टनम ये हो गया आपका आंध्र प्रदेश में। और ये जगदीशपुर जो वाला जो है जगदीशपुर, ये आपका उड़ीसा में हो गया। और कोलकाता आपको पता ही है, कोलकाता के दो पोर्ट हैं, कोलकाता और हल्दिया वेस्ट बंगाल के, और भी कई छोटे हैं, लेकिन इनको आप जरूर याद कर लीजिएगा। ये करंट अफेयर से रिलेटेड करके क्वेश्चन पूछ लेता है इंडिया के मेजर पोर्ट्स हैं, ठीक है। तो ये आपने कंडीशंस देख ली यहाँ पर, और पहले हमने इंडिया का मैप भी देख लिया। तो अब बार बार यहाँ पे कुछ जगहों के नाम आएंगे, वो आप आराम से समझ पाएंगे कि भाई हम कहाँ की बात कर रहे हैं। और ये पोर्ट ब्लेयर हो गया भाई कहाँ का, अंडमान निकोबार में जो वहाँ का पोर्ट है। तो आइए फिर हम आगे बढ़ते हैं, अपनी बात करते हैं कि पंद्रह सौ निन्यानवे एक जॉन मिल्डेनहॉल नाम का व्यक्ति था, ठीक है। ये स्थल मार्ग से पहले ही आ चुका था इंडिया में। तो कई बार पूछ लिया जाता है कि स्थल मार्ग से कौन सा अंग्रेज आया था, ब्रिटिश यात्री क्या था, तो जॉन मिल्डेन हॉल था, ठीक है। अब पंद्रह सौ निन्यानवे ही जो ब्रिटिश की जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसकी स्थापना ये रही ना, ये the governor and company of merchant of trading into the East Indies, ये एक कंपनी पंद्रह सौ निन्यानवे बन चुकी थी उस समय। और इसको व्यापार करने का एकाधिकार कब मिल गया, इकतीस दिसंबर सोलह सौ में, ये सब इनको मिल गया। और किसने दिया था, महारानी एलिजाबेथ ने, ठीक है। और ये कंपनी जब यहाँ स्थापित हो रही है तो कई बार पूछ लेता है कि उस समय भारत में किसका राज था, ठीक है, आप बताइए मेरे को, ये पहले भी हमने पढ़ाया ऑफलाइन क्लासेस में भी बताया है। आप बताइए मेरे को कि उस समय कौन था भारत में शासक 1600 के आस, बताओ 1600 में कौन था? ठीक है, और जब इनको ये एकाध पत्र जिसको कहा था, ये एकाधिकार पत्र, ठीक है, ये मिल गया। और आगे चलकर 1609 में ब्रिटिश का जो सम्राट था जेम्स प्रथम, ठीक है, इसने क्या बोल दिया कि भाई आप अनिश्चित काल तक, कोई लिमिट नहीं है, आप पूरे इस एरिया में आप अकेले या मीन्स क्या करें, व्यापार करें। जबकि पहले जो रानी थी उसने पंद्रह वर्षों के लिए दिया था पूरब के देशों में व्यापार करने के लिए। ठीक है, अब बात हम करते हैं कि पहले कंपनी का स्टार्टिंग में क्या उद्देश्य था। तो भाई पहले उद्देश्य था इनका व्यापार, ना कि भूभाग। हालाँकि ये उनका कहना है, एग्जाम में भी हमें यही लगाना होता है, बाकी तो फिर बहुत सारी पॉलिटिक्स है इसमें भी। ठीक है, अब हम बात करते हैं भाई और आगे आ जाइए <clears throat> कि सॉरी, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी, इसका प्रमुख प्रथम समुद्री यात्रा कब कर रहे हैं ये? सोलह से एक में। कब, कहाँ? जावा, सुमात्रा, इंडोनेशिया, मलक्का, ये उस वाले एरिया में। अब बताइए, मलक्का में दो तीन बार बता चुका हूँ, पहले भी मैप दिखाया था आपको इससे पहली क्लास में। तो अब बताइए मलक्का कहाँ से किधर है। दूसरा, 1608 में इस कंपनी ने भारत में सूरत में अपनी पहली फैक्ट्री खोल दी इन्होंने। ठीक है, ये कई बार क्वेश्चन आया है कि भाई अंग्रेजों ने भारत में पहली फैक्ट्री कब खोली और कहाँ खोली, तो सूरत में 1608 में। अब बात करते हैं किसकी, ब्रिटिश सम्राट जो जेम्स प्रथम था, ठीक है, उसने विलियम हॉकिंस को भेजा था 1608 में अपना राजदूत बना करके। और किसके दरबार में? जहांगीर के दरबार में। कई बार क्वेश्चन आया है कि विलियम हॉकिंस किसके दरबार में आया? जहांगीर के दरबार में। कई बार यह पूछ लेते हैं कि सम्राट जहांगीर के दरबार में कौन ब्रिटिश मीन्स यात्री आया था, राजदूत आया था, तो विलियम हॉकिंस था, जेम्स प्रथम का राजदूत। आपके तीन चार क्वेश्चन यहाँ से तैयार हो गए। ठीक है, और इसको एक शाही क्या मिल गया, फिर फरमान मिल गया, ठीक है भाई आप सूरत में क्या करो, अपनी फैक्ट्री जो है स्थापित कर लो। फैक्ट्री का मतलब उस समय ये नहीं होता था कि यहाँ पे मीन्स कुछ सामान बन रहा है वगैरह, नहीं, ऐसा समझ लीजिए कि एक इन्होंने ऐसा सिस्टम हुआ, इसी में इनका ऑफिस है हो गया, इसी में इनके लिए कर्मचारियों के लिए रेजिडेंस हो गया, मीन्स एक किले के अंदर पूरा ये इनका सारा सिस्टम होता था। प्रोडक्शन वगैरह कुछ नहीं, व्यापार करते थे लोग, यहाँ से सामान मीन्स इससे खरीदा, यहाँ स्टॉक कर लिया, यहाँ से ब्रिटेन भेज दिया, कहीं दूसरी जगह भेज दिया, बस ऐसे समझ लो इसको। ठीक है, दूसरी बात हो रही है यहाँ पे कि जो बादशाह जहांगीर था उसके दरबार में एक व्यक्ति और आया जिसका नाम क्या था, कैप्टन मिडल्टन। ये दूसरा व्यक्ति था पहुँचने वाला, और इसने भी क्या कर ली, अनुमति प्राप्त कर ली किसकी, व्यापार करने की। ठीक है, और जहांगीर ने 1613 में फिर परमिशन दे दी थी स्थायी कारखाने की। ठीक है, आप स्टार्टिंग में अपना क्या बना लो भाई, अब परमानेंट बना लो आपको। ठीक है, ये बड़े अच्छे मीन्स बात करने में बहुत एक्सपर्ट थे अंग्रेज, चापलूसी करने में बहुत अच्छे कम्युनिकेशन स्किल इनकी थी कि किसी को भी अपनी बातों में उलझा करके, फंसा करके, चापलूसी करके, कैसे भी करके मना लेते थे ये। और ये इसलिए इनको कहा जाता है कि अंग्रेज बहुत अच्छे व्यापारी थे। ठीक है, तो आज के इंडिया में अगर <laughs> सबसे अच्छे व्यापारी माने जाते हैं तो वो गुजरात के मारवाड़ वाला रीजन। ठीक है, बहुत अच्छे व्यापारी माने जाते हैं ये।
नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि फिर जो अंग्रेज कैप्टन था, कैप्टन बेस्ट, उसने क्या किया कि स्वावल्ली जो सूरत वाला एरिया था उसमें अब पहले से अंग्रेजों से पहले कौन लोग थे यहाँ पर, पुर्तगाली पहले से अच्छे हिसाब से काम कर रहे थे, लेकिन अंग्रेजों ने क्या किया कि इनका जो मीन्स एक जो फ्लीट था, जहाज का बेड़ा, उसको क्या कर दिया, उसको हरा दिया और उस क्षेत्र पर अपना अधिकार प्राप्त किया और उनके इस एकाधिकार को भंग भंग कर दिया। जो पुर्तगाली मीन्स सबसे टैक्स वसूल रहे थे, कार्टल सिस्टम जो बना करके कर रहे थे, कार्टेज कार्टेज सिस्टम बना करके, ठीक है, वो इन्होंने भंग कर दिया। फिर इनका एक दूत और आया 1615 में, जेम्स प्रथम ने उसको भेजा और उसका नाम था सर टॉमस रो, और ये भी जहांगीर के दरबार में आया। तो यहाँ से आपको दो तीन क्वेश्चन आ जाते हैं कि किस अंग्रेज कैप्टन ने पुर्तगालियों को हराया था स्टार्टिंग में, तो भाई अंग्रेज कैप्टन कौन था, बेस्ट। और फिर तीसरा यात्री ये जो आ रहा है कौन, टॉमस रो आ रहा है, ठीक है। अब इसका उद्देश्य क्या था कि उसका उद्देश्य एक व्यापारिक संधि करना था भारत में आकर के, ये जो टॉमस रो, और उसने क्या किया कि मुगल सम्राट के सभी भागों में व्यापार करने और फैक्ट्री स्थापित करने का क्या प्राप्त कर लिया, अनुमति प्राप्त कर लिया अधिकार। और भैया जहांगीर ने बोल दिया ठीक है, आप हमारा जहाँ तक शासन है पूरे एरिया में क्या करो, आप व्यापार करो, हमारी तरफ से तुम्हें खुली छूट है। और फिर उसके बाद जब इनको ये फरमान मिल गया तो इन्होंने सूरत, आगरा, अहमदाबाद, मछलीपट्टनम, भरूच जिसको भड़ौच बोल देते हैं, इन सब में अपनी व्यापारिक सेंटर इन्होंने स्थापित कर लिए। अब हम बात करते हैं कि दक्षिण भारत में अंग्रेजों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कहाँ बनाई। दक्षिण भारत की अगर हम बात करें तो पहली बनाई इन्होंने मछलीपट्टनम में, ठीक है। कई बार आया ये क्वेश्चन, गौर से याद कर लीजिएगा इसको। और फिर बात करते हैं कि उड़ीसा का जो बालासोर था, ठीक है, उस पूर्वी भारत में इनकी पहली फैक्ट्री थी क्या, बालासोर उड़ीसा में, ये रहा पूर्वी भारत में। फिर बात करते हैं कि सोलह सौ इक्यावन में ही हुगली नगर जो है, आज जो पश्चिम बंगाल वाला जो रीजन है, वहाँ पर इन्होंने परमिशन ले ली और बंगाल वाला एरिया, बिहार, पटना, ढाका में भी अपने कारखाने स्थापित किए धीरे धीरे करके। अब जो एक फ्रांसिस डे नाम का व्यक्ति था, अंग्रेज ही, इसने क्या किया कि चंद्रगिरी का एक राजा हुआ करता था। चंद्रगिरी आजकल कहाँ है, वेस्ट बंगाल में। वहाँ के राजा से मद्रास को, मीन्स चंद्रगिरी मीन्स सॉरी ये चंद्रगिरी वो वो वाला नहीं है, ठीक है, उस, उस उससे क्या कर लिया, उससे बात कर ली चंद्रगिरी के राजा से, और मद्रास को क्या किस पे ले लिया, मीन्स किराए पर ले लिया, पट्टे पर ले लिया चंद्रगिरी मद्रास वाले में, ठीक है। और फिर बाद में इन्होंने यहीं मद्रास में क्या निर्माण किया, एक किला बनाया, पूरा एक फोर्ट बनाया, और इसी फोर्ट को कहा गया सेंट फोर्ट सेंट जॉर्ज, ठीक है, ये बनाया इन्होंने। अब बात करते हैं कि फिर इधर थोड़ा सा और हम आगे बढ़ते हैं तो गोलकुंडा, ये जो आपका आंध्र प्रदेश वाला रीजन है, और इन्होंने क्या कर लिया, यहाँ पर एक गोल्डन फरमान, सुनहरा फरमान प्राप्त कर लिया और यहाँ पर भी अपने व्यापार करने की अनुमति प्राप्त कर ली। ठीक है, अब यहीं पर बात आगे बढ़ती है कि जो ब्रिटेन का राजा था चार्ल्स द्वितीय, ठीक है, उसने क्या किया, जो पुर्तगाल के जो लोग थे उनकी राजकुमारी थी, ठीक है, उससे क्या कर लिया, विवाह कर लिया। अब पुर्तगाल के लोगों का उस समय कब्जा था किस पर, मुंबई पर। तो पुर्तगालियों ने इस मुंबई को चार्ल्स द्वितीय को अर्थात अंग्रेजों को किसमें दे दिया, दहेज में दे दिया, दहेज में दे दिया। ठीक है, और फिर हुआ क्या, अंग्रेजों को मिल गया क्या, मुंबई टापू, किससे, पुर्तगालियों से। किनको मिला, ब्रिटेन के राजा को। और ब्रिटेन के राजा ने क्या किया, उसको ईस्ट इंडिया कंपनी को किराए पर दे दिया। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा, कई बार ये क्वेश्चन आया है। नेक्स्ट अब इसमें हम बात करते हैं, ये रहा आपका कि 10 पाउंड वार्षिक के मतलब दौर पर मामूली पर इनको अंग्रेजों ने अर्थात उस राजा ने, राजा ने किसको दे दिया, कंपनी को दे दिया किराए पर, ये लो भाई तुम यहाँ पर जो कुछ करना है तुम करो। फिर अब बात करते हैं कि मुंबई, यहाँ से एक बार और क्वेश्चन आता है इसी रीजन से कि मुंबई की नींव किसने रखी, मुंबई नगर की। तो ये एक व्यक्ति था वहाँ जो उसी समय अंग्रेजों का गवर्नर मीन्स उस एरिया का ऑंगियर, जेराल्ड ऑंगियर। तो कहा जाता है कि मुंबई की नींव किसने रखी थी, ये क्वेश्चन कई बार आया है, तो ये रखी थी जेराल्ड ऑंगियर ने। ठीक है, आधुनिक मुंबई की अगर हम बात करें तो। फिर बात होती है कि फिर ये अब हमने बताई दिया आपको कि ईस्ट इंडिया कंपनी को बम्बई अंग्रेजों से ब्रिटिश सरकार से प्राप्त हुआ था। ठीक है, अब जो इन्होंने स्टार्टिंग में जो हमने पहले पढ़ा था सूरत में जो उन्होंने फैक्ट्री बनाई, वो धीरे धीरे सूरत की बजाय इन्होंने कहाँ मूव करना शुरू कर दिया, मुंबई की तरफ। और जल्दी ही मुंबई को इन्होंने अपना एक मीन्स मेन सेंटर बना लिया व्यापार करने का। और बाद में अंग्रेजों ने क्या किया, जब वेस्ट बंगाल वगैरह उधर की तरफ बढ़े तो हुगली को लूट लिया, हुगली वाले क्षेत्र पर अपना कब्जा वब्जा कर लिया। अब उस समय पर क्या हुआ कि मुगल सेना से फिर इनका संघर्ष हो गया, उनको बहुत मारा और सूरत, मछलीपट्टनम, विशाखापट्टनम, इन सब जगह से मुगलों ने फिर क्या कर लिया, इनसे अपने मीन्स इनसे छीन लिया, बोला यहाँ पर तुम कोई व्यापार व्यापार नहीं करोगे। तो ये इनके साथ में एक घटना हुई। मीन्स यहाँ पर ये लोग ट्रायल कर रहे थे कि हम ट्राई करके देखते हैं कि यार यहाँ पर इन एरिया पर कब्जा किया जा सकता है। तो स्टार्टिंग में तो उनकी दाल नहीं गल रही थी, जब मीन्स ये मुट्ठी भर थे लेकिन ट्रायल करते थे कि यार किस एरिया में हम क्या कर सकते हैं, और मारते थे, लड़ते थे, फिर समुद्र में भाग जाते थे ओशियन में। और इंडिया के जो राजा वगैरह थे उनके पास में बहुत अच्छी कोई नेवी वेवी की व्यवस्था थी नहीं कि मीन्स, अ, पानी मीन्स ओशियन में भी जाकर इनका पीछा कर सकें। तो ये यहाँ पर लड़ाई वड़ाई करते और उधर भाग जाते थे, सारी व्यवस्था नेवी में एक्सपर्ट थे ही। तो इसलिए धीरे धीरे करके इन्होंने trial and hit and trial वाला जो सिस्टम जो इनका किया। फिर औरंगजेब ने जब इनके साथ ये सब पंगा हुआ तो औरंगजेब ने इनसे क्या कहा, 1.5 लाख रुपए दो और फिर तुम चलो ठीक है फिर से व्यापार कर लो। जब इनको यहाँ से उन पीछे वाली जो जगह थी अभी हमने बताई थी कि यहाँ पर ये जो मीन्स ये सूरत पटली ये सबसे छीन लिया था, तो वापस इनसे जुर्माना लिया और इनको फिर से परमिशन दे दी।
फिर बात हम करते हैं, फिर इनको सोलह से इक्यानवे में, ठीक है, एक शाही फरमान मिल गया कि ठीक है भाई आप बंगाल में अपना व्यापार प्यार करो और तुमसे कोई मीन्स टैक्स वगैरह बार बार नहीं लिया जाएगा, एक निश्चित टैक्स एक बार दे दो, पूरी साल व्यापार करो। ये अब आगे बढ़ते हैं कि बंगाल का जो एक मीन्स नवाब वहाँ का जो था, उससे पे काफ़ी पहले मीन्स सूबेदार समझ लो उस समय, तो उसने सुतनाती, कालीकाता और गोविंदपुर, ठीक है, तीन गाँवों की जमींदारी दे दी इनको कि ठीक है आप टैक्स वैक्स का जो सिस्टम है आप वहाँ से लो और करो। और इन तीनों गाँवों को मिलकर ही आज का वर्तमान कलकत्ता बना। कई बार पूछ लिया जाता है कि आधुनिक कलकत्ता की नींव जब पड़ी तो उसमें कौन कौन से तीन क्षेत्र शामिल थे, तो सुतनाती, कालीकाता और गोविंदपुर। अब ये व्यक्ति कौन था जिसने इस कलकत्ता को बसाया, अर्थात एक किला बनाया था उस समय, कलकत्ता एक किले के रूप में था, तो उसका नाम था जॉब चार्नॉक। ठीक है, जॉब चार्नॉक मीन्स कई बार आया क्वेश्चन कि कलकत्ता की नींव किसने रखी, तो जॉब चार्नॉक ने। फाउंडर ऑफ कलकत्ता कौन? जॉब चार्नॉक। ठीक है, अब इसी में एक फोर्ट इन्होंने बनवाया, जिस फोर्ट को इन्होंने क्या नाम दिया? फोर्ट विलियम। ये भी क्वेश्चन आया था कि फोर्ट विलियम कहाँ है भाई अंग्रेजों का, तो ये कहाँ पर है? कलकत्ता में। ठीक है, और फिर इस कलकत्ता के अपने वाले पूरे सिस्टम को जितने इनके लोग यहाँ रहते थे उसके लिए एक प्रेसिडेंट की नियुक्ति कर दी कि यहाँ की सारी व्यवस्थाओं को आप देखोगे। ऐसे ही समझ लो जैसे कि आजकल जो टाउनशिप होते हैं, तो उस समय भी ये ऐसे ही एक टाउनशिप जैसा बसाते थे कि वहाँ पर सारी व्यवस्थाएँ खुद से हैंडल करते थे। ठीक है, अब हम बात करते हैं, और अब यहाँ से क्वेश्चन आता है कि यही वो कलकत्ता है, ठीक है, जो पहला प्रेसिडेंसी नगर इन्होंने घोषित किया सत्रह सौ में। तो एक क्वेश्चन ये तैयार हो गया आपका कि पहला प्रेसिडेंसी नगर कौन था इंडिया का, तो वो था कलकत्ता। और यही कलकत्ता सत्रह सौ चौहत्तर से लेकर के, ठीक है, क्या रहा, अभी हम बाद में इनको डिटेल में पढ़ेंगे अंग्रेजों के बारे में, ये मत समझना कि बस इतना यहाँ पर ही हो गया। हम तो अभी ये देख रहे हैं कि जब ये आए तब की क्या स्थिति थी, बाकी तो फिर हम देखेंगे कि प्लासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध और कर्नाटक के तीन युद्ध, उसमें इन सबको डिटेल में पढ़ेंगे हम। तो अब यहाँ से फिर से वापस करते हैं कि सत्रह सौ चौहत्तर से लेकर के नाइन उन्नीस सौ ग्यारह तक कलकत्ता क्या रहा, भारत की राजधानी रहा, ब्रिटिश इंडिया की राजधानी रहा उन्नीस सौ ग्यारह तक। और उन्नीस सौ ग्यारह के बाद में क्या बन गया, फिर दिल्ली राजधानी हो गई। ये क्वेश्चन कई बार आया है कि भारत दिल्ली की मीन्स दिल्ली भारत की राजधानी कब बना, तो उन्नीस सौ ग्यारह में। फिर बात करते हैं कि ये जो फर्रुख सियर था, ठीक है, एक बार बीमार पड़ गया, बीमार पड़ गया और ठीक भी हो नहीं रहा था, तो अंग्रेज बड़े चतुर थे, उन्होंने अपना एक डॉक्टर भेज दिया, ये ये विलियम हैमिल्टन, उसने इनको क्या कर दिया, ठीक कर दिया और खुश होकर के उसने क्या कहा, ठीक है भाई ये लो, तुमको व्यापार करने की छूट दे रहे हैं हम, तुम अपना व्यापार वगैरह करो। और उस फरमान के अंदर क्या कहा कि तुम एक साल में केवल तीन हज़ार रुपये दो और पूरी साल निःशुल्क व्यापार करो। ठीक है, ठीक। और क्या कह दिया कि ठीक है भाई, तुमको और हम एक छूट दे रहे हैं कि जो कंपनी अपने सिक्के भी बना सकती है यहाँ पर, अपनी करेंसी बना सकती है। ये देखो बेवकूफ़ी कि किसी, कोई समझदार राजा होगा अपनी मीन्स क्षेत्र में किसी दूसरे को सिक्के बनाने के, नोट छापने का अधिकार थोड़ी दे देगा। ऐसा थोड़ी है कि इंडिया में अभी कोई, मान लीजिए कि इंडिया में कंपनी आ जाए कौन, अमेजन, और तो अमेजन को अधिकार दे देगा ठीक है आप नोट छाप सकते हैं, तो सोचिए कितनी गंभीर स्थिति हो जाएगी। लेकिन ये उस समय इतनी समझदारी बात नहीं करते थे और इनको सारे वो अधिकार दे दिए जो भारत के लोगों को प्राप्त थे उस समय, ठीक है। अब इस ये जो इनको एक फरमान मिला, इसी को मैग्ना कार्टा भी कह दिया जाता है कि भाई अधिकार पत्र मिल गया इनको, अब तुम कुछ भी करो, व्यापार करो। यही जड़ बनेगा, यही था जड़, ये जो अधिकार पत्र था, यहीं से कंडीशंस बनेंगी और आगे चल करके जब बंगाल में आपका प्लासी का युद्ध होगा, बक्सर का युद्ध होगा, वो सब इस यहीं से जड़ें स्टार्ट होंगी उसकी। तो ध्यान रखिएगा, ये अधिकार पत्र फर्रुखसियर ने दे दिया था। अब कहानी बनती है कि उसके फर्रुखसियर के बाद भाई नवाब बना कौन, मुर्शिद कुली खां। तो उसने क्या किया, इस ये जो फरमान इनको मिला अंग्रेजों को, इस पर नियंत्रण करने का प्रयास किया। क्यों? क्योंकि अंग्रेज क्या कर रहे थे कि ये जो फरमान था इनको मिला था कि आप अपने व्यापार के लिए इसको यूज करें, आपसे टैक्स नहीं लिया जाएगा। लेकिन ये क्या करते, अगर आप गौर से समझिएगा, ये क्या करते थे कि मान लीजिए इनकी कंपनी का इनको अधिकार मिला हुआ है व्यापार करने का, ये क्या करते, मान लीजिए भारत का कोई व्यापारी है, उससे कुछ पैसे ले लिए और उसको ये अधिकार वाला एक ठप्पा अपना लगा के दे दिया, ले भाई ले जा। अब वो भारत का ही व्यापारी है, ठीक है, मान लीजिए व्यापार कर उसको देना पड़ता था मान लो पाँच सौ रुपये, ठीक है, तो उसने क्या कर दिया, इनको पचास रुपये दे दिया, ला, तो इन्होंने एक ठप्पा लगा के दे दिया कि भाई ये सामान कंपनी का है, भारत के आदमी का नहीं है, तो इससे भी छूट मिल गई। अब भाई जो राजा था नवाब, उसको तो बहुत घाटा होने लगा, प्लस जो इस कंपनी के जो कर्मचारी थे वो भी अपना खुद का व्यापार करने लगे, क्योंकि टैक्स तो उनको देना नहीं था। अब राजा को मीन्स उस नवाब को बहुत सारा घाटा होने लगा, तो मुर्शिद कुली खान ने इस पर रोक लगाने का प्रयास किया। यहीं से स्थिति बनेगी, तो यहाँ से अंग्रेज क्या हो जाएंगे, नाराज होंगे, अरे यार तुम हम पर रोक लगा रहे हो। तब यहाँ से कंडीशन बनेंगी किसकी, प्लासी के युद्ध की, और बक्सर बाद में फिर बक्सर का युद्ध वगैरह तक कहानी कहानी पहुंचेगी और आगे धीरे धीरे करके भारत पर कब्जा हो जाएगा, ठीक है। अब फिर क्या, मराठा वाली साइड अगर हम देखें महाराष्ट्र में, तो कान्होजी अंगारिया नाम का एक व्यक्ति था, पश्चिमी तट पर अंग्रेजों को बहुत बुरी तरह से मारा था, ठीक है, बहुत बुरी तरह से उनको कमजोर कर दिया। और भारत में इनकी जो कंपनी फैक्ट्री जो होती थी, उसका मतलब क्या था कि इनका गोदाम, दफ्तर, कंपनी के कर्मचारियों के लिए आवास वगैरह ये सब उसी में होते थे, ठीक है। और जब ये सब सिस्टम हुआ आगे चल करके धीरे धीरे करके, तो बंगाल का प्रथम गवर्नर बना कौन, वारेन हेस्टिंग्स, ठीक है, प्रथम गवर्नर बंगाल का ये बन गया। तो आज के लिए हमने जो देखा कि अंग्रेज भारत में आ गए और इनकी छोटी छोटी सी हमने कुछ एक्टिविटीज़ देख ली, बाकी तो इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे ही कि बक्सर का युद्ध और इनकी कंपनी के बारे में क्या-क्या चीज़ें थी, बक्सर का युद्ध, प्लासी का युद्ध, अंग्रेज और फ्रांसीसियों का युद्ध, एंग्लो फ्रेंच वार, कर्नाटक का युद्ध, Anglo Maratha war, Anglo Sikh war, इन सबको हम एक एक करके देखेंगे। तो ये ना सोच लेना कि बस यहीं पर हो गया।
हाँ, और आपके लिए एक सूचना है भाई, जो है चैनल को क्या कर दें, एक बार लाइक कर दें वीडियो को और शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दूसरा, अगर किसी व्यक्ति को पॉलिटिकल साइंस पढ़ना है, ठीक है, राजनीति विज्ञान जिसको बोलते हैं, पॉलिटिकल साइंस अगर पढ़ना है किसके लिए, पीजीटी के लिए, टीजीटी के लिए, ठीक है, नेट, जेआरएफ और यूपीएससी का, ठीक है, यूपीएससी का second paper, paper means two, ठीक है, और पीसीएस का पेपर टू जो जीएस वाला होता है जिसमें इंडियन पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन वो वाला, और ये political science and international relations किसके लिए, आईएएस के मेंस में ऑप्शनल के लिए, पीसीएस के मेंस में ऑप्शनल के लिए, या जो लोग एमए बीए वगैरह कुछ कर रहे हैं वो मुझसे संपर्क कर सकते हैं, इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, जिनको political science and international relations specially पढ़ना है। उस पर हम डेली क्लासेस हमारी चलती हैं और आपको प्रॉपरली उस पर क्या होगा, आपकी आंसर राइटिंग आपसे करवाई जाएगी चैप टॉपिक वाइज, और उनको चेक भी किया जाएगा प्रॉपर, आपको पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी कि आपको पॉलिटिकल साइंस को कैसे प्रिपेयर करना है। ओके, तो आज के लिए इतना ही, और जिनको ऑफलाइन क्लासेस चाहिए वो भी मुझसे ये संपर्क कर सकते हैं कि इन चैप्टर्स को हम काफ़ी डिटेल में पढ़ाते हैं। <clears throat> हमारे पास जो है बैच चलता है ऑफलाइन, और किसके लिए, यूपी में, यूपी में पीसीएस के लिए, ठीक है। और जैसे यूपी का आरओ हो गया, एआरओ हो गया, आरओ हो गया, एआरओ हो गया, इलाहाबाद हाई कोर्ट का आरओ एआरओ हो गया, ठीक है, यूपीएसआई हो गया, इसमें स्पेशल हमारा इंडिविजुअल जीएस का बैच चलता है, वो आप मुझसे इससे सब इस पर संपर्क कर सकते हैं। Thank you very much for today's class, और आपका बहुत कोऑपरेशन रहा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Okay, bye bye.